Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, डबल AACCC यानी ayush की Counseling स्टार्ट हो चुकी है और second round के लिए registration व चॉइस फिलिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि अभी इसमें टोटल 57 bams के कॉलेज पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 42 Colleges bhms के पार्टिसिपेट कर रहे हैं और bsms के दो Colleges पार्टिसिपेट कर रहे हैं। first round में इनकी संख्या बहुत कम थी क्योंकि first round में इनको परमिशन नहीं मिली थी। अभी 30 नवंबर 22 तक जिन Colleges को परमिशन मिली है वो कॉलेज इसमें ऐड हो चुके हैं। अभी सबसे बड़ी खुशी की बात यह भी है कि इसमें और Colleges को परमिशन मिलेगी तो इसमें second round के बाद में mop up राउंड में भी अपग्रेड होता है, तो mop up राउंड में भी कॉलेजें और ऐड होने की पॉसिबिलिटी है। तो इसमें जब mop up राउंड में कॉलेज और ऐड होंगी तो mop up राउंड की कट ऑफ भी काफ़ी लो चली जाएगी। अभी ये कट ऑफ कितनी जा सकती है इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसका शेड्यूल क्या है। तो ये फिफ्थ दिसंबर 22 तक लास्ट डेट रहेगी registration और चॉइस फिलिंग की। इसके बाद में एट्थ दिसंबर 22 को result आ जाएगा और 9 दिसंबर से लेकर के सेवनटीन्थ दिसंबर तक रिपोर्टिंग का टाइम रहेगा कॉलेज में रिपोर्टिंग का। तो ये तो है इसका शेड्यूल। अब कट ऑफ कितनी रह सकती है, तो जो first round की लास्ट कट ऑफ थी हर एक कैटेगरी की, उससे कम से कम 30 मार्क्स कट ऑफ डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है second round के लिए। हालांकि mop up में और स्ट्रे वैकेंसी में ये और भी डाउन जाएगी, लेकिन हम ऐसा माना जा रहा है कि जो second round के लिए कट ऑफ रह सकती है वो first round की कट ऑफ से 30 मार्क्स डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है। तो जैसे ही ये second round कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में mop up राउंड और stray vacancy round आएगा, उसकी अपडेट भी हम आपको दे देंगे। तो आप समय से अपना चॉइस फिलिंग कर दें और जिन कैंडिडेट्स ने registration नहीं किया है वो फ्रेश registration करके चॉइस फिलिंग कर दें। इसके बारे में नेक्स्ट अपडेट जैसे भी मिलेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।